प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज लौह पुरुष SARDAR VALLABHBHAI PATEL की जयंती पर उन्हें भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित की। इस अवसर पर अपने वीडियो संदेश में श्री मोदी ने कहा कि सरदार पटेल की प्रेरणा से भारत बाहरी और आंतरिक सभी प्रकार की चुनौतियों का सामना करने में सक्षम रहा है। वहीं केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि सरदार पटेल का मातृभूमि के प्रति समर्पण, संघर्ष और त्याग हर भारतीय को देश की एकता और अखंडता के लिए समर्पित होने की प्रेरणा देता है।
आजादी के 75 साल जब समाप्त हो रहे हैं, उस वक्त देश के प्रधानमंत्री जी ने आजादी का अमृत महोत्सव मनाने का निर्णय किया है। 15 अगस्त सन सैंतालीस से लेकर आज तक हमारे सामने कई सारी उपलब्धियाँ, कई सारी सिद्धियाँ पड़ी हैं। उसको लेकर आगे देश कैसे बढ़े, इसका संकल्प करना है। और दूसरी ओर अठारह सौ सत्तावन से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक आजादी का हमारा जो संघर्ष रहा, सभी स्वतंत्र सेनानियों को श्रद्धांजलि भी देनी है, उनके बलिदानी जज्बे से प्रेरणा लेकर बच्चों और युवा पीढ़ी को आगे देश के निर्माण में लगाना भी है।
इधर छत्तीसगढ़ में भी विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन किया गया है। इसके तहत बीएसएफ छत्तीसगढ़ के महानिरीक्षक एस के त्यागी, वरिष्ठ अधिकारी और जवानों ने रन फॉर यूनिटी प्रोग्राम के तहत 5 किलोमीटर मैराथन दौड़ में हिस्सा लिया। इसके पश्चात देश की एकता, अखंडता और सुरक्षा पर मंडरा रहे खतरे के खिलाफ अंतर्निहित ताकत को एकजुट करने और उसके खिलाफ खड़े होने की शपथ दिलाई। इसी कड़ी में भिलाई इस्पात संयंत्र में भी कार्यक्रम आयोजित किए गए। बीएसपी के अधिशासी निदेशक एस के दुबे ने कहा कि देश की एकता के प्रतीक सरदार पटेल का हमारे अग्रणी राष्ट्र निर्माताओं में उच्च स्थान है।
आज SARDAR VALLABHBHAI PATEL का जन्मदिन है। हम लोग जानते हैं कि भारत के आज़ादी के बाद भारतीय राजनीतिक और सामाजिक अवस्था थी, इसमें भारत कई सूबों में बटा हुआ था और उसको एकीकृत करने के लिए एक ऐसे व्यक्तित्व की ज़रूरत थी जो कि कड़े डिसीजन ले पाए और उसको इम्प्लीमेंट करा पाए। इसमें सरदार SARDAR VALLABHBHAI PATEL आगे आए और उन्होंने जहाँ जैसे हुआ और अपने दृढ़ इच्छा शक्ति के बदौलत उन राज्यों को, सूबों को भारत में विलय कराया, जो कि लग रहा था कि वो हमारी बात अपने संविधान के तरह से नहीं मानेंगे। और इस तरह उनका जो योगदान है एकीकृत भारत के लिए बहुत महत्वपूर्ण है।
इसी तरह दुर्ग में भी भारत सरकार युवा कार्यक्रम और खेल मंत्रालय के अंतर्गत नेहरू युवक केंद्र दुर्ग, छत्तीसगढ़ राष्ट्रीय सेवा योजना दुर्ग के तत्वाधान में स्वच्छ भारत अभियान कार्यक्रम के तहत शिवनाथ नदी किनारे राष्ट्रीय सेवा योजना के कार्यकर्ताओं द्वारा सफाई अभियान चलाया गया।